Hello everyone, welcome back. ये आपकी साइकोलॉजी की सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में हमने आधी चीज़ें कवर कर दी थी, वो वीडियो ज़्यादा बड़ी बन रही थी इसलिए मैंने ये सेकंड पार्ट में कवर किया है, क्योंकि कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि बहुत सारा, बहुत बड़ी वीडियो है, नहीं देखी जाएगी, तो मैंने पार्ट्स में बना दी कि जिसने कॉन्टीन्यूसली देखनी होंगी तो वो आप थोड़ी टाइम के बाद देख सकते हैं। अपलोड में साथ साथ में ही करूँगी इन दोनों वीडियोस को। तो अब हम बात करते हैं इस चीज़ की, जॉन वॉटसन की। जॉन वॉटसन कौन थे? आपके फादर ऑफ बिहेवियरिज्म थे। सी, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो please do like, share and subscribe. Subscribe तो पक्का कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, क्योंकि ये जो वीडियो है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस रोज़ मिलती रहेगी अपने एग्ज़ाम्स के लिए। एंड आई होप अगर आप इस वीडियो को देखोगे तो आप अच्छे मार्क्स ज़रूर स्कोर करोगे, ट्वेंटी फाइव प्लस तो आप स्कोर कर ही लोगे अगर आप इस चीज़ को इम्प्लीमेंट भी अच्छे से करते हो। मेरे पढ़ाने से या मेरे नोट्स से कुछ नहीं होगा, अगर आपने भी इस चीज़ पे मेहनत की तो आप पक्का अच्छा स्कोर करोगे। All the best for your exams and let's start. बहुत चीज़ें बची है अभी करने के लिए एंड एग्ज़ाम में टाइम बहुत कम है। तो जॉन वॉटसन कौन थे? आपके फादर ऑफ आपके बिहेवियरिज्म थे, जो हम अभी हमने बात की थी, जब हमने वो बात की थी आपके साइकोलॉजी पे बात की थी। साइकोलॉजी क्या थी? पहले स्टडी ऑफ सोल थी, अब क्या है आपकी स्टडी ऑफ योर बिहेवियर है आपकी, ठीक है। ये चीज़ जॉन वॉटसन उसमें आते हैं, आपके उस चीज़ में आते हैं जो अभी भी बिहेवियरिज्म जो है बची हुई है। अभी हमने बोला था ना behaviour, some sort of behaviour is left to be lost, जो वुडवर्थ ने बोला था उसमें लास्ट में ये लाइन आती है, तो उस बिहेवियर के बात करते हैं। तो ये जॉन वॉटसन इसके फादर बोले जाते हैं। एंड इसमें आपके पावलोव एंड योर स्किनर जो है वो इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ये बिहेवियरिज्म पे बहुत ज़्यादा वर्कआउट करते थे। इन्होंने एक बात की कि ये बोलते थे ऐसा कि हमारे को बच्चे की हेरिडिटी से कुछ लेना देना नहीं है, हमारे को किस चीज़ से लेना देना है, सिर्फ नर्चर से, नेचर से कोई लेना देना नहीं है, नर्चरिंग से लेना देना है। जितना हम बच्चे को अच्छा नर्चर करेंगे उतना अच्छा बच्चा होगा, ठीक है। अब इन्होंने जो क्लासिकल कंडीशनिंग है ये पावलोव ने दी थी। ये question last two times regularly आ रहा है। तो इन्होंने कब 1904 में दी थी, इनको नोबेल प्राइज़ भी मिला था इस चीज़ के लिए। तो इन्होंने क्या किया था, एक्सपेरिमेंट किया था, किस पे किया था, डॉग पे किया था एक्सपेरिमेंट, ठीक है। डॉग पे इन्होंने क्या किया था, एक्सपेरिमेंट किया था। और उन्होंने क्या किया था, पहले डॉग को फूड दिया, ठीक है। जब आपने डॉग को फूड दिया तो सलाइवा आया, ठीक है, वाटरिंग जो होती है वो हुई डॉग की। एंड उसके बाद क्या किया उन्होंने, उसके बाद उन्होंने सिर्फ बेल बजाई, फिर डॉग के पास कोई सलाइवा नहीं आया, उसकी वाटरिंग नहीं हुई। ऑब्वियसली बात है, कोई बेल बजाने से वाटरिंग थोड़ी होती है। फिर उन्होंने क्या किया, बेल प्लस फूड, ठीक है, बेल बजाई और फिर उनको फूड दिया, ठीक है। क्या किया, बेल बजाई, फिर डॉग को क्या किया, फूड दिया। तो क्या होने लग गया, पहली बार ऐसा नहीं हुआ, जब उन्होंने सेवरल टाइम्स ऐसा किया तो उसके बाद बेल के साथ जब फ़ूड देने लगे तो सलाइवा आने लग गया। फिर उसके बाद क्या किया उन्होंने? सिर्फ़ बेल बजाई। बहुत टाइम बाद उन्होंने सिर्फ़ क्या किया? बेल बजाई। बेल बजाने के बाद क्या हुआ? उन्होंने देखा कि सलाइवा आ रहा है। तो ये चीज़ें क्या है? कंडीशनिंग। जो आपका फ़ूड है वो अनकंडीशनल स्टिमुलस है। उन्होंने स्टिमुलस दिया एक, फिर उसका रिस्पॉन्स दिया। रिस्पॉन्स क्या आया? जो आपका अनकंडीशनड स्टिमुलस था आपका, उसका रिस्पॉन्स क्या आया कि आपने जो फ़ूड दिया उसका रिस्पॉन्स क्या आया? सलाइवा। ठीक है, और आपको पता है नेचर में रिस्पॉन्स, स्टिमुलस और रिस्पॉन्स पे चीज़ें बेस्ड होती हैं। जितना जो आप स्टिमुलस दोगे आप उसके अकॉर्डिंग रिएक्ट करते हो। ठीक है, फिर उसके बाद आपने क्या किया? न्यूट्रल स्टिमुलस, बेल से कुछ नहीं होना था, न्यूट्रल स्टिमुलस दिया तो इसलिए रिजल्ट भी कुछ नहीं आया, आपका सलाइवा नहीं आया। फिर जो आपने, उन्होंने क्या किया, उन्होंने स्टिमुलस जो अनकंडीशन स्टिमुलस था प्लस उन्होंने जो न्यूट्रल स्टिमुलस था उसको एंगेज किया। ठीक है, कंडीशनड हो गया वो, कंडीशनड स्टिमुलस दिया उन्होंने जब, तो क्या हुआ आपका एक जो था कंडीशनड रिस्पॉन्स आया। मतलब आपने इंस्टॉल किया था वो उसके अंदर, आपने बार बार उनको ये बिलीव दिलाया कि जब बेल बजती है, डॉग को क्या बिलीव दिलाया, जब बेल बजती है तब आपको खाना मिलता है और खाने से क्या होती है, सेलिवेशन होती है। तो ये चीज़ उनके अंदर इंस्टॉल की गई थी उस डॉग के अंदर। अब क्या किया आपने, फूड देना बंद कर दिया, बेल बजाई सिर्फ, तो उससे बच डॉग को क्या लगा कि आ, क्या होगा, अब बेल बजी है तो हमको, मेरे को फूड मिलेगा खाने के लिए, और इसलिए वो सलाइवेशन होती रही। ठीक है, तो ये क्या किया आपने, कंडीशन दे रहे हो आप, ठीक है, कंडीशनिंग कर रहे हो आप किसी चीज़ की। ठीक है, क्लास में भी तो कर दी जाती है कि अगर मैं अच्छा रिस्पॉन्स दूंगा टीचर मुझे वेरी गुड करे, वेरी गुड बोलेगी या अच्छे ग्रेड्स देगी। ठीक है, इससे क्या होगा, या मेरी आ, मुझे प्रेज करेगी सबके सामने। तो ये क्या है, कंडीशन है। ठीक है, बच्चे को कंडीशन किया गया क्योंकि आपने पहले बच्चे को ऐसा कुछ पता नहीं होता। ठीक है, बट जब बच्चे ने, किसी ने, एक बच्चे ने अच्छा किया, आपने उसको प्रेज किया, आपने उसके लिए क्लैपिंग करवाई, तो वो सारे क्या कर रहे हो आप, कंडीशन कर रहे हो बच्चे को। ठीक है, आप जब उसको उसको स्टिमुलस का उसको पता लगेगा कि मेरा स्टिमुलस टीचर ने कोई काम दिया, अगर मैं उसका अच्छा रिस्पॉन्स दूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, बेनिफिट मिलेगा, इस चीज़ से प्रेजल मिलेगी या कुछ भी मिलेगा। ठीक है, तो कंडीशनिंग के टाइम पे क्या होता है, आपका न्यूट्रल स्टिमुलस होता है, अनकंडीशनड स्टिमुलस होता है। ठीक है, कंडीशनिंग के बाद आपकी तो आपकी आपको रिस्पॉन्स मिलता है। पहले आपको न्यूट्रल स्टिमुलस से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा था। अब आपका जो है ये, इसमें चीज़ें, एक चीज़ याद रखना कि जनरल हो जाएगा। अगर आप रोज़ ऐसा करोगे जनरलाइजेशन, अगर आप क्लास में क्या करोगे, रोज़ आप बच्चे को चॉकलेट्स दे रहे हो, अच्छा कर रहा है चॉकलेट्स दे रहे हो, अच्छा कर रहा है चॉकलेट्स दे रहे हो, सबको ही चॉकलेट्स दे रहे हो, जनरल कर रहे हो, ठीक है।
आप हर चीज़ पर बच्चों को चॉकलेट्स दे जा रहे हो, सबको चॉकलेट्स दी जा रहे हो तो बच्चा जो अच्छा कर रहा था वो भी अच्छा नहीं करेगा। यार मैम तो सबको ही चॉकलेट देती है मेरे को, अगर मैं अच्छा नहीं भी करूँगा तब भी चॉकलेट मिलेगी, करूँगा तब भी अच्छी चॉकलेट मिलेगी। जनरल कर रहे हो, सबके लिए सेम कर रहे हो, ठीक है। अब बच्चे, अब जैसे डॉग की बात करें तो डॉग को क्या होगा, किसी भी बेल पे आप चाहे उसको अलार्म बेल दे दो या आप उसको डोर बेल दे दो, उसको हर बेल पे क्या हो जाएगा, सेलिवेशन आना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि उसको नहीं पता वो बेल कौन सी है, एग्जैक्ट कौन सी है। अब एक्सटेंशन, एक्सटेंशन क्या होता है, इसमें एक और चीज़ आपको याद रखनी है, एक्सटेंशन। एक्सटेंशन क्या है आपकी कि जो आपका आ, आ, अगर आप स्टिमुलस बार बार दे रहे हो, ठीक है, और उसका रिस्पॉन्स आ रहा है, ठीक है, आपने क्या किया, बार बार बेल प्रेस कर रहे हो, बार बार बेल प्रेस कर रहे हो और आप उसको खाना नहीं दे रहे हो, आप बेल प्रेस कर रहे हो पर आप उस डॉग को खाना नहीं दे रहे हो, तो एट ए टाइम के बाद क्या होगा, उसको बेल से फ़र्क ही नहीं पड़ेगा, ठीक है। आप बेल बजा रहे हो तो भी वो सेलिवेशन नहीं, उसमें सलाइवेशन नहीं होगी, अगर नहीं कर रहे हो तो वो भी सलाइवेशन नहीं होगी, ठीक है। ये था आपका इसमें, आई थिंक आपको ये समझ आ गया होगा। अब बात करेंगे नेक्स्ट ऑपरेंट कंडीशनिंग की। ये किसने दी थी आपकी, स्किनर ने दी थी। स्किनर ने क्या किया था, इसको हम प्रोग्राम्ड लर्निंग भी बोलते हैं, इंस्ट्रूमेंटल लर्निंग भी बोलते हैं। इन्होंने क्या किया था, सॉफ्ट टॉय के साथ बच्चे को क्या किया था, सॉफ्ट टॉय दिया था, कोई भी रैट दिया था आई गेस. तो उस रैट को जब भी टच करते थे, जब भी टच करता था वो बच्चा, तो एक बहुत वियर्ड सी आवाज़ आती थी, डरावनी सी आवाज़ आती थी। तो बच्चा क्या करने लग गया, अब उसके अंदर क्या हो गया, एक प्रोग उसके अंदर ये चीज़ होगी कि वो किसी भी डर बैठ गया किसी भी सॉफ्ट टॉय के टूवर्ड्स की, अगर मैं इसको टच करूँगा तो वो वियर्ड सी आवाज़ फिर से आएगी, ठीक है। ये था ऑपरेंट कंडीशनिंग, या आपकी इंस्ट्रूमेंटल लर्निंग करवाई, ठीक है। इन्होंने इसमें बात की थी चार चीज़ों के बारे में, शेपिंग के बारे में, जो टीचर होती है वो शेप करती है बच्चे को, फिर चेनिंग के बारे में कि स्टेप बाय स्टेप चेन करेगी वो चीज़ें, स्टेप बाय स्टेप लर्न करवाएगी उसको, या उसकी जो शेपिंग होगी वो स्टेप बाय स्टेप होगी, चेनिंग के थ्रू होगी, चेन के थ्रू होगी, ठीक है। डिस्क्रिमिनेशन, उन्होंने बात की थी डिस्क्रिमिनेशन की, कि टीचर को डिस्क्रिमिनेशन भी कर सकती है अगर हम बात करें, लाइक रीइंफोर्समेंट एंड पनिशमेंट, कि बच्चे को रीइंफोर्स कैसे करना है या उसको पनिशमेंट देनी है, मोटिवेशन देनी है या पनिशमेंट देनी है आपको, ठीक है। एंड उसके बाद जर्नलाइजेशन, ठीक है, जर्नलाइज भी कर सकते हैं। अगर मैंने क्या किया है, कोई बच्चा है वो रेगुलरली काम करके आ रहा है, ठीक है, मैंने उसको रीइंफोर्समेंट से अच्छा करवा दिया, ठीक है, उसको अच्छा मोटिवेट किया, एंड उसके बाद मैं क्या करती हूँ, थोड़े टाइम बाद अगर मैं ऐसा करती हूँ कि जो बच्चा है रेगुलरली काम करके आ रहा है उसको भी मैंने प्रेजल नहीं दिया और जो काम करके नहीं आ रहे उनको मैंने डांटा नहीं, सबको इक्वल कर दिया। जनरलाइजेशन मतलब सेम कर देना, सब कुछ सेम हो जाना। तो वो चीज़ें क्या हैं, उसमें क्या होगा, बच्चे का जर्नलाइज हो जाएगा, बच्चे को पता लग जाएगा कि यार मैम काम नहीं भी करके आ रहे तो भी मैम कुछ बोल नहीं रही है। तो वो क्या है होता है जर्नलाइज कर देना वहाँ पे। तो इसमें उन्होंने बात की थी शेपिंग के बारे में, चेनिंग के बारे में, डिस्क्रिमिनेशन के बारे में एंड then your generalisation के बारे में उन्होंने बात की थी। इतने डेप्थ में वैसे नहीं पूछा जाता, बट फिर भी गॉड नोज़ क्या पूछा जाएगा, तो हम इस पर बात कर लेते हैं। अब जो आपके रीइंफोर्समेंट है उसका स्केड्यूल कैसा होता है, एक कॉन्टीन्यूस होता है कि मैं रोज़ चॉकलेट्स दे रही हूँ। जैसे मैंने आपको बोला ना कि क्या होता है, अगर मैं कॉन्टीन्यूसली कोई चीज़ करूँगी तो उससे क्या होगा, एक्सटेंशन। अगर मैं कॉन्टिन्यू, जो आपके स्केड्यूल्स हैं रीइंफोर्समेंट के वो ऐसे हैं कुछ, वो ऐसे हैं आपके कॉन्टीन्यूस और इंटरमिडेंट, ठीक है, पार्शियल। आप कॉन्टीन्यूस करोगे किसी भी चीज़ को, अगर कॉन्टीन्यूस करोगे तो वो कैसे होगा आ, कि मैं कॉन्टीन्यूसली क्लास में चॉकलेट्स हैं वो दे, दे रही हूँ बच्चों को, रोज़ दे रही हूँ, मतलब छोटे से भी अच्छा सा काम कर रहा है कोई, होमवर्क भी कंप्लीट करके आ रहा है तो मैं उसके लिए भी चॉकलेट अवार्ड वो कर रही हूँ, रिवॉर्ड दे रही हूँ उसको। तो क्या होगा बच्चे को कि बच्चों को कोई एक्साइटमेंट नहीं रहेगी। जैसे एक्साइटमेंट होती है ना बच्चों को कि आज मैम चॉकलेट देगी, जो बच्चा अच्छा करेगा या सबसे पहले करेगा आंसर उसको चॉकलेट मिलेगी, तो वो चीज़ खम ख़त्म हो जाएगी, एक्सटेंड हो जाएगी आपकी कॉन्टिन्यूस से। तो आपका कैसा होना चाहिए आपका स्केड्यूल, आपका इंटरमीडिएट होना चाहिए। इंटरमीडिएट में भी क्या है आपका, आप देख सकते हो उस चीज़ को, इसको प्लीज़ इग्नोर करना, एक्सटेंशन यहाँ पर ये सिर्फ दो पार्ट्स में है, एक्सटेंशन पता नहीं गलती से लिख दिया शायद से, ठीक है। जो पार्शियल है वो आपकी क्या है, आपकी जो ये इंटरमीडिएट है या पार्शियल जो आपकी रीइंफोर्समेंट है, ये कैसे इंटरवल्स में दे सकते हो आप, रेशो में भी दे सकते हो। इंटरवल्स में कैसे आपकी फिक्स्ड इंटरवल हो सकता है, वेरिएबल। मतलब मैं ये बोलूँ कि जो है आपकी इंटरवल में, कि आपको मैं ये बोलूँ कि फिक्स्ड इंटरवल में क्या होगा आपका, जो चॉकलेट है मैं बोलूँ कि हर वेनेसडे में आपको चॉकलेट्स दूंगी, तो बच्चा क्या करेगा, सिर्फ हर वेनेसडे को ही अच्छा परफॉर्म करेगा, ठीक है। फिक्स्ड है, उसको पता है वेनेसडे को ही चॉकलेट मिलेगी, एक ही चॉकलेट मिलेगी, आपको पता है वेनेसडे को ही मिलेगी, ठीक है। एंड अगर वेरिएबल बोलूँ, मैं बोलूँ कि जो जिस दिन अच्छा करेगा मैं उस दिन उसको चॉकलेट प्रोवाइड करवाऊंगी या उसको दूंगी, रिवॉर्ड दूंगी, ये चीज़ दूंगी, तो वो क्या होगा, वेरिएबल होगा, ठीक है, कभी भी मिल सकती है इंटरवल में भी। अब रेशो, अगर मैं रेशो की बात करूँ कि रेशो, अगर मैं उसको ये बोलूँ, अगर मैं रेशो फिक्स्ड कर दूँ कि सिर्फ एक ही मिलेगी, तो बच्चे को बताया मैं अच्छा करूँगा तो मेरे को एक चॉकलेट मिलेगी। बट अगर मैं वेरिएबल कर दूँ कि आपको चॉकलेट भी मिलेगी, आपको मैं अच्छे वाला पेन भी दूंगी, तो वो चीज़ क्या होगी, बच्चे को एक्साइटमेंट लेवल, हमने बच्चे के एक्साइटमेंट लेवल, जो क्यूरियोसिटी लेवल है किसी चीज़ को या जो एक्साइटमेंट लेवल है उस चीज़ को कम नहीं करना है, हमने उस चीज़ को री के थ्रू और बूस्ट अप करना है। तो वो चीज़ें क्या होनी चाहिए आपकी? हमेशा फिक्स्ड कुछ नहीं होना चाहिए वेरिएबल होना चाहिए कि आज कुछ मिल रहा है, कल कुछ मिल रहा है, ये भी मिल सकता है, वो भी मिल सकता है। क्योंकि बच्चा क्या है, एक्सटर्नल मोटिवेशन के थ्रू ही लर्न करता है। बच्चे के अंदर इंटरनल मोटिवेशन नाम की कोई चीज़ नहीं होती। हम जो मोटिवेशन पढ़ेंगे तो उसमें एक्सटर्नल और इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन होती है, इंटरनल और एक्सटर्नल। तो इंटरनल कुछ नहीं होता बच्चे के अंदर, या अचीवमेंट होती है, अचीवमेंट मोटिवेशन होती है कि मुझे ये चीज़ अचीव करनी है, चॉकलेट अचीव करनी है या ये गिफ्ट अचीव करना है, वो चीज़ बच्चे के अंदर होती है। ऑब्वियसली बात है, जब छोटा बच्चा होता है हम उसको हमेशा लालच दे के पढ़ाते हैं कि अगर तू अच्छे मार्क्स स्कोर करेगा तो हम आप को ये गिफ्ट देंगे, ठीक है, ये चीज़ गिफ्ट करेंगे, आपको जो चाहिए होगा, जो टॉय चाहिए होगा वो देंगे। तो ये क्या है आपकी एक्सटर्नल, वो है आपकी रीइंफोर्समेंट। अब बात करते हैं सोशल डेवलपमेंट थ्योरी की। ये किसने दी थी आपकी? एरिक एरिक्सन ने दी थी। सी, इसमें आपका फर्स्ट जो है इन्फेंट, इन्फेंट आपका आता है इन्फेंट इन्फेंसी से लेके आपका एटीन मंथ तक जो बच्चा है वो इस रेंज में आता है। क्या होता है आपका? इन्फेंसी से लेके यहाँ तक जो बच्चा है वो इस रेंज में आता है। फिर बात करेंगे इसमें ट्रस्ट, इसमें क्या होता है आपका जो इन इन्फेंट जो होता है आपका, इसमें क्या होगा आपका ट्रस्ट और मिसट्रस्ट होगा। अगर बच्चा पहले अठारह मंथ में बच्चे को हम ट्रस्ट दिला देते हैं कि वो अच्छा है, ठीक है, हम उसको डांटते नहीं है, ऑब्वियसली बात है बच्चा शरारतें करता है, छोटा बच्चा कुछ ना कुछ करता रहेगा। अगर हम उसको डांटते नहीं है, उसको प्यार से समझाते हैं तो उसको क्या होगा, ट्रस्ट डेवलप होगा। अगर हम उसको डांटते हैं, मारते हैं कि तू गंदा काम कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, तो उससे क्या होगा, उसके अंदर मिसट्रस्ट आ जाएगा, ठीक है, वो ट्रस्ट नहीं कर पाएगा। फिर क्या करेंगे, अगर एटीन मंथ से थ्री मंथ्स थ्री इयर्स के बीच में जो स्टेज आती है, क्राइसिस आती है, वो है ऑटोनॉमी और शेम या डाउट की। ऑटोनॉमी मतलब सेल्फ कंट्रोल। बच्चे को क्या किया जाता है, इस ऑब्वियसली एटीन मंथ से लेके डेढ़ साल से लेके तीन साल के बीच में बच्चे को टॉयलेट ट्रेनिंग दी जाती है। अगर बच्चा अच्छा से कर लेता है वो चीज़ तो उसके अंदर ऑटोनॉमी आएगी, मतलब सेल्फ कंट्रोल बढ़ेगा उसके अंदर। अगर वो नहीं करेगा तो शेम या डाउट आएगी, ठीक है। हम ऑब्वियसली बात है, जब बच्चा बाई चांस अगर आ, हमेशा मतलब हमेशा तो नहीं, कभी कभार भी अगर बेड पे टॉयलेट कर लेता है तो हम क्या करते हैं, नहीं आपने गंदा काम किया है, आपको आपकी शेम शेम होगी, आपको सबके पास बताया, मैं सबको बताऊंगी, ये करूँगी वो करूँ। इससे क्या होता है, बच्चे के अंदर शेम और डाउट आ जाता है कि मैं ये चीज़ नहीं कर सकता, मेरी अब क्या होगा, मुझे अब डांट पीटेगी या मुझे लोग मेरी शेम शेम करेंगे। बच्चे को ऑब्वियसली बात है, उसको ज़्यादा कुछ तो पता नहीं है कि उसको यही पता है कि प्यार क्या होता है या शेम क्या होती है, ये छोटी मोटी चीज़ें ही पता है। अब तीन से पाँच साल के बीच में क्या होगा, तीन से पाँच साल के बच्चे में बच्चा या तो इनिशिएटिव लेगा या गिल्ट आएगी उसके अंदर। इनिशिएटिव कब लेगा बच्चा, जैसे अब बच्चे के अंदर अगर उसके अंदर ट्रस्ट है, ठीक है, आपने उसको अगर उसने गलत काम किया है, आपने उसको डांटा नहीं, आपने उसको बल्कि समझाया है, तो उसके अंदर ट्रस्ट ट्रस्ट बिल्डअप होगा। ट्रस्ट के साथ क्या है, ऑब्वियस सी बात है, ये चीज़ें क्या है, इंटर रिलेटेड है। अगर ट्रस्ट डेवलप होगा तो ऑटोनॉमी भी अच्छे से होगी उसकी, जो आपकी नेक्स्ट स्टेज है वो भी अच्छे से होगी, मतलब ठीक है, अपने अंदर उसके पास सेल्फ कंट्रोल आ जाएगा। जब सेल्फ कंट्रोल आ जाएगा उसके ऊपर, फिर उसके बाद क्या हैगा, उसका इनिशिएटिव लेगा वो क्लास में, ठीक है, आपका मतलब घर से उसका सब कुछ ठीक चल रहे हैं, तो अब वो क्या करेगा, इनिशिएट लेगा कि मैं स्कूल में जाके क्या करेगा, अपनी मैम के सामने बोलेगा कि ma'am can I do this thing, ठीक है मैम मुझे दे दो मैं कर लेता हूँ। ये सारी चीज़ें क्या है, बच्चे के अंदर ट्रस्ट बिल्डअप है, उससे सेल्फ कंट्रोल भी है, तो वो क्या होगा, इनिशिएट लेगा, कुछ भी काम करने के लिए तैयार रहेगा। या गिल्ट, ठीक है, अगर उस बच्चे को मिसट्रस्ट हो गया, ठीक है, उसके ऊपर उसको लगता है कि मुझसे कोई प्यार नहीं करता, उसको शेम हो गई, डाउट हो गया अपने ऊपर, तो वो क्या होगा, गिल्ट में जिएगा, उसको गिल्ट हो जाएगा, वो आ, अपनी आगे की स्टेजेस भी अच्छे से डेवलप नहीं कर पाएगा, ठीक है। फिर पाँच से तेरह साल के बीच में क्या होगा, इंडस्ट्री वर्सेस इंफ्योरिटी। पाँच से बारह तेरह, कई बार ये डेट जो एजेस है ये ऊपर नीचे हो जाती है, बट इनकी जो एजेस है इनके साथ इनकी आपको ये लर्न करना ज़रूरी है। क्राइसिस, जो क्राइसिस होते हैं, क्योंकि आपसे ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फिर आपकी क्या है, इंडस्ट्री वर्सेस इंफ्योरिटी। बच्चा या तो इंडस्ट्री, बच्चा इंडस्ट्री मतलब जैसे स्कूल, ठीक है, कोई भी स्कूल में जाएगा, अपने इनिशिएटिव ली उसने पहले लास्ट वाले, उससे लास्ट वाले स्टेज में, अब क्या करेगा वो इंडस्ट्री, अगर उसको अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा इनिशिएटिव लेने का तो वो उसकी इंडस्ट्री अच्छी बनेगी, ठीक है, वो अपनी अच्छे से ग्रो अप करेगा, अपनी बिल्डअप करेगा, क्लास में भी अच्छे से सबके साथ बात करेगा। अगर ये चीज़ नहीं होगी उसके अंदर, ठीक है, अगर उसको या इनिशिएटिव लेने के बाद या उसको क्लास में इनिशिएटिव लेने के बाद भी उसको अच्छा रिस्पॉन्स ना मिले या कुछ भी ना मिले, तो क्या हो सकता है, इन्फीरियरिटी आ सकती है, यार मुझसे नहीं होगा, या मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे लोग, ये सारी चीज़ें उसके अंदर, मतलब उसके अंदर डर बैठ जाएगा एक टाइप का, ठीक है। फिर नेक्स्ट है तेरह से इक्कीस साल, इसमें क्या होता है, आपका एडोलेसेंस पीरियड है ये, ठीक है, इसमें आपकी आइडेंटिटी क्राइसिस, ठीक है, हमने स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट में बात की थी, आइडेंटिटी क्राइसिस होगी आपकी, आइडेंटिटी हो गए या कन्फ्यूजन होगी, या तो बच्चे को अच्छे से, अगर बच्चे का स्टार्टिंग से सब कुछ ठीक चल रहा है तो वो अपनी आइडेंटिटी आराम से बिल्डअप कर पाएगा, उसको पता लग जाएगा कि मुझे क्या करना है, कब करना है। अगर वो चीज़ नहीं होगी तो उसके अंदर कन्फ्यूजन हो जाएगा, यार मुझे ये करना चाहिए था, मुझे डॉक्टर बनना चाहिए, नहीं मुझे टीचर बनना चाहिए, नहीं मुझे इंजीनियर साइड जाना चाहिए, अरे मुझे कर, उसको करना क्या है, उसको ये चीज़ समझ ही नहीं आएगी, ठीक है। नेक्स्ट आपका ट्वेंटी वन से थर्टी नाइन्थ ईयर तक, या आपका इस वाले एज में क्या होता है, आपकी इस एज में आती है, अच्छा यहाँ पर मैंने दोनों जगह एक ही चीज़ लिख दी है, इस एज में आएगी, आप लिख लीजिए यहाँ पर इंटीमेसी इंटीमेसी वर्सेस आइसोलेशन, ठीक है। अगर बच्चे की अच्छी सी आइडेंटिटी बन गई है तो वो क्या करेगा, ऑब्वियस सी बात है intimacy, love, marriage and all की टूवर्ड्स जाएगा आगे, उसको अपनी लाइफ सेटल करनी है, अपनी फैमिली बिल्डअप करनी है, तो उस साइड जाएगा। अगर उसकी आइडेंटिटी अच्छे से नहीं बनी होगी, ऑब्वियस सी बात है वो फिर अकेला रहना प्रेफर करेगा। वो कैसे, अम, मतलब ऑब्वियस सी बात है अगर आप कुछ अर्न नहीं कर रहे हो तो आप अपनी फैमिली स्टार्टअप करने से पहले सौ बार सोचोगे, ठीक है। इसमें आपका ये है। नेक्स्ट फोर्टी से सिक्सटी फाइव ईयर्स तक आपकी generative, generativity versus your stagnation. अगर आपका सब कुछ ठीक चल रहा है तो आप खुश हो गए, ठीक है, आप खुश हो गए, अच्छे से जनरेट करोगे चीज़ें, अपना घर बार अच्छे से स्टेबल करोगे। अगर नहीं होगा तो आपके लिए एक ठहराव हो जाएगी, हर चीज़ें रुक जाएगी वहाँ पे। सिक्सटी फाइव से एंड ओल्डर में इसमें क्या होगा, इंटीग्रिटी, इसमें आपका ईगो इंटीग्रिटी भी आ जाते हैं क्या, कि इस टाइम इंसान को क्या होगा, अपने ऊपर मतलब उसके अंदर ईगो आ जाएगी कि मैंने ये काम अच्छे से किया है, मैंने अपनी पूरी लाइफ अच्छे से स्पेंड की, ये किया वो किया, तो ये सारा आ जाएगा उसमें। या फिर डिसअपेयर हो जाएगा उसको कि उसको ये अगर उसका सब कुछ उसको ढंग से नहीं दिखेगा तो उसको मतलब ये होने लग जाएगा कि मैंने अपनी लाइफ में कुछ किया ही नहीं है, ये नहीं किया वो नहीं किया, दुख हो जाएगा उसको इस चीज़ में। तो ये थे आपकी एरिक एरिक्सन की आठ स्टेजेस डेवलपमेंट की। तो आपकी ये पर्टिकुलर स्टेज में क्या क्राइसिस होती हैं ये आपको लर्न करना ज़रूरी है। नेक्स्ट बात करेंगे साइकोसेक्सुअल डेवलपमेंट की, ये आपकी सिगमंड फ्रायड ने दी थी। इन्होंने पहले हम बात करेंगे, मैंने आपको ये लास्ट वीडियो में भी समझाया था, आपकी जो डेवलपमेंट वाली स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट वाली वीडियो थी कि इंट्रोडक्शन वीडियो में ये समझाया गया है कि जो आपका अम, क्या होता है, जो आपका माइंड है उन्होंने किसके साथ, आइसबर्ग के साथ कंपेयर किया था। तो दिस इज़ योर वो माइंड, उन्होंने ऐसा बोला था, ठीक है। और इसके नीचे क्या था आपका, पानी पानी है सारा, ठीक है। और ये सिर्फ हमारा माइंड का जो टेन परसेंट है वो हमको दिखता है, बाकी का जो परसेंट है हमको नहीं दिखता है। वो क्या है आपका, जो टेन परसेंट आपको दिखता है वो क्या है आपका, कॉन्शियस माइंड है, सिर्फ कॉन्शियस माइंड है। और जो नहीं दिखता वो क्या है आपका, सबकॉन्शियस एंड अनकॉन्शियस माइंड है। उन्होंने ये बात की थी। और इन्होंने पर्सनालिटी के बारे में बात की थी। पर्सनालिटी की इन्होंने तीन टर्म्स दी थी, इड, ईगो, सुपर ईगो। अब इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। इड, ईगो, सुपर ईगो क्या है आपका। ई, इड क्या है आपका, इड है आपका कि अनकॉन्शियस माइंड है जो आपका, ठीक है। जो कॉन्शियस माइंड, जो माइंड आपका अनकॉन्शियस है वो क्या है आपका, इड है, ठीक है। इन्होंने इसमें क्या बात की थी, अगर सपोज आपको क्या करना है, ये आपके जो इड है आपका प्लेजर प्रिंसिपल चल, पर चलता है। सपोज आपको चॉकलेट खानी है, ठीक है, you want to eat chocolate, चॉकलेट खानी है आपने, पर आपका ईगो क्या बोलता है कि आपको क्या करना चाहिए, जो आपका ईगो है वो किस चीज़ पे चलता है, रियलिटी पे चलता है। तो आप क्या बोलोगे, हमने, मैंने क्या करना है, स्मॉल चॉकलेट खानी है, सिर्फ छोटी सी चॉकलेट खा लेती हूँ, ज़्यादा नहीं खानी चाहिए, चॉकलेट्स अच्छी नहीं होती है, थोड़ा आपको पता है रियलिटी पे चलता है। पर आपका सुपर ईगो क्या है, आपका जो सुपर ईगो है वो मोरालिटी, मोरालिटी पे चलता है, आपकी मॉरल वैल्यूज़ पे चलता है, मॉरल प्रिंसिपल्स पे चलता है। वो बोलता है कि you are on a diet तो you should not eat chocolate, ठीक है। अगर इस चीज़ को मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूँ तो आपका इड है, फिर ईगो है, फिर सुपर ईगो है। आपने क्या करना था, चॉकलेट खानी है, आपने बोला कि मुझे चॉकलेट खाने का बहुत मन कर रहा है, पर ठीक है, फिर आपके दिमाग ने सोचा इस चीज़ के बारे में, फिर आपका क्या हुआ, वो चीज़ क्या हुई आपकी सुपर कॉन्शियस माइंड जो है आपका वो सुपर ईगो है, ठीक है, कॉन्शियस माइंड है ये आपका, तो आप इसमें एंड आपका यहाँ पर ईगो जो है वो पार्शली कॉन्शियस है, ठीक है, पार्शली कॉन्शियस माइंड है आपका। तो सुपर ईगो ने बोला कि you are on a diet, तू चॉकलेट कैसे खा सकता है, तू तो डाइट पे है। तो आपका ईगो क्या करेगा, अब क्या है, ईगो क्या है आपका एक ब्रिज है, ठीक है, ब्रिज है, बैलेंस है इन दोनों के बीच का। वो बोलेगा कल यार चॉकलेट भी खानी थी और ये आपका सुपर ईगो बोल रहा है नहीं भी खा सकता है तू, तो क्या करेगा ईगो, क्या करेगा, एक मीडिएटर बन जाएगा, चॉकलेट मैं थोड़ी सी खा लेता हूँ, फिर इससे क्या होगा, मेरा चॉकलेट खाने का जो मन था वो भी ठीक हो जाएगा एंड मैं डाइट पे हूँ, ये चीज़ भी कंट्रोल हो जाएगी। तो क्या है ईगो, क्या है आपका पार्शली कॉन्शियस माइंड है आपका, सबकॉन्शियस माइंड भी बोला जाता है। ये क्या आपकी रियलिटी प्रिंसिपल पर वर्कआउट करता है, ब्रिज है between your, your id and your super ego, ठीक है। अब बात करें इड की, इड में एक और चीज़ पूछी जाती है आपकी, जो इड है इसमें, सॉरी, इसमें क्या है आपकी दो इंस्टेंट है लाइफ की, ठीक है, एक आपकी लाइफ इंस्टेंट इसमें होती है और डेथ इंस्टेंट भी इसमें ही होती है। ये चीज़ याद रखना, ये चीज़ पूछी जाती है। अब बात करते हैं आपकी सेक्सुअल, सॉरी साइकोसेक्सुअल डेवलपमेंट की थ्योरीज की। इसमें क्या किया था आपके जो सिगमंड फ्रायड थे, इन्होंने पांच स्टेजेस में बात की थी, ठीक है। क्या की थी इन्होंने, पांच स्टेजेस में बात की थी। फर्स्ट स्टेज थी ओरल स्टेज, जीरो से वन ईयर्स तक होती है। इसमें उन्होंने बोला जो बच्चा है वो प्लेजर ड्राइव करता है, कैसे, बाय चीज़ों को मुंह में डाल के, ठीक है, बाय सकिंग या बाय टेस्टिंग, उसको क्या होता है, उसको प्लेजर होता है उस चीज़ से उसका, ठीक है। इसलिए बच्चे को जब आपने देखा होगा एक साल का जो बच्चा होता है बर्थ से एक साल, हर चीज़ मुंह में डालने की कोशिश करता है, क्योंकि उसको उस चीज़ से प्लेजर मिलता है। नेक्स्ट बात की थी उन्होंने सेकंड स्टेज में एनल स्टेज की। एनल स्टेज आपकी एक से तीन साल के बीच में आती है। यहाँ पर क्या होता है, बच्चे को क्या सिखाया जाता है, बच्चे को टॉयलेट ट्रेनिंग दी जाती है और इसमें क्या होता है, बच्चे को प्लेजर कैसे मिलता है, एनल मैनिपुलेशन के थ्रू, ठीक है।
नेक्स्ट बात करेंगे फैलिक स्टेज की। थर्ड स्टेज थी जो ये तीन से छः साल के बीच में होती है। इसमें आपकी जो है बच्चा क्या करेगा, अपने जेनाइटल पार्ट्स को टच करेगा, ठीक है, अपने जेनाइटल पार्ट्स को टच करेगा, ऐसी ऐसी चीज़ें वो करता रहता है। एंड इसमें दो चीज़ें और आती है आपकी, Electra complex and your Oedipus, ठीक है। इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स क्या होता है, जो आपका लव होता है, जो आपकी डॉटर, जो डॉटर होती है उसका लव होता है अपने फादर के टूवर्ड्स, ठीक है। इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स उसको बोला गया है। एंड ओडिपस जो लड़का है उसका, जो बॉय है उसका लव अपनी मदर के टूवर्ड्स, ठीक है। ऑपोजिट सेक्स के टूवर्ड्स या ऑपोजिट जेंडर के टूवर्ड्स हम बोल सकते हैं कि एक सॉर्ट ऑफ बॉन्ड डेवलप होता है, ठीक है। फिर उसके बाद आता है आपका फोर्थ स्टेज, इसमें आपके लेटेंसी स्टेज आती है। ये छः से तेरह साल के बीच में होती है। इसमें क्या होता है, बच्चा जो क्या करता है, उसको अब वो अपने पीयर ग्रुप के साथ, अपने या सेम जो हम बोल सकते हैं सेम पेयर ग्रुप के साथ, लेटेंसी में क्या आता है सेम ग्रुप के साथ अपना, अगर लड़का है तो लड़कियों के साथ खेलेगा, अगर लड़की है तो लड़कियों के साथ खेलेगी वो। तो ये सारी चीज़ें क्या है, सेम अपने सेम सेक्स के साथ वो खेलना प्रेफर करते हैं, रहना प्रेफर करते हैं। आपका लास्ट स्टेज जो है यहाँ पर मिस वो हो गया है, क्रॉप हो गया है, तो वो मैं लिख लेती हूँ, वो है आपका जेनिटल स्टेज। जेनिटल स्टेज इसमें क्या है, ये आपका प्यूबर्टी से लेके आपका लाइफ लॉन्ग चलेगा, ये डेथ तक चलेगा जेनिटल स्टेज। इसमें क्या होता है, आपका जो इंडिविजुअल होती है उसकी स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन हो जाती है टूवर्ड्स your क्या, टूवर्ड्स योर ऑपोजिट सेक्स कि ठीक है। आपका जो जेनिटल स्टेज है, प्यूबर्टी आपको पता है एडोलेसेंस से पहले की है, तो इसमें क्या होता है, बच्चे क्या हो जाते हैं, बच्चे क्या, इसके बाद जितने भी लोग आते हैं हम अपने ऑपोजिट सेक्स की टूवर्ड्स ज़्यादा अट्रैक्ट होने लग जाते हैं। इसकी क्रिटिसिज्म जो थी उसमें ये था कि जो आपके फ्रूट थे उन्होंने क्या किया था, उन्होंने इन्वायरमेंट को कोई इम्पोर्टेंस नहीं दी, ठीक है, इन्वायरमेंट की उन्होंने उन, कोई इम्पोर्टेंस नहीं दी, ना ही उन्होंने उन्होंने क्या किया, सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअलिटी पे वर्कआउट किया कि बस सेक्सुअलिटी पे ही उन्होंने वर्कआउट किया, बस सेक्सुअल सेक्सुअल चीज़ों के बारे में ही उन्होंने पूरी थ्योरी में बात की। तो ये थी आपकी साइकोसेक्सुअल डेवलपमेंट। नेक्स्ट बात करेंगे मॉरल डेवलपमेंट की। मॉरल डेवलपमेंट किसने दी थी आपकी, कोहलबर्ग ने दी थी, ठीक है। इन्होंने बात की थी राइट मॉरल क्या है आपके, मॉरल्स क्या है, राइट राइट और रॉन्ग के बीच का डिफरेंस आपको पता करना है, राइट और रॉन्ग की क्या चीज़ सही है आपके लिए, क्या चीज़ गलत है आपके लिए, उस चीज़ का डिफरेंस आपको पता करना है। ये क्या है आपके तीन लेवल्स में होती है, छः स्टेजेस में होती है। फर्स्ट लेवल क्या है आपका, इसमें आपका है फर्स्ट लेवल है आपका प्री कन्वेंशनल, ठीक है। प्री कन्वेंशनल लेवल के दो स्टेजेस होते हैं। स्टेज वन में क्या है आपका ओबीडियंस आएगी, स्टेज वन में ओबीडियंस एंड आपका क्या आएगा, पनिशमेंट आएगी, ठीक है। इस स्टेज में क्या होता है, बच्चे को कोई मॉरल वैल्यू नहीं पता है। क्या है आपका कन्वेंशनल स्टेज, आप देख सकते हो तीन से सात साल के बीच का है आपका। तो बच्चे को इस टाइम कुछ नहीं पता है कि मॉरल वैल्यूज़ क्या होती है, उसको सिर्फ इतना सा पता है कि अगर मैं अपने एल्डर्स को ओबे करूँगा या उनसे प्यार से बात करूँगा तो मेरे से वो प्यार से बात करेंगे, अदरवाइज़ अगर मैं उनको गालियाँ दूंगा या उनको ढंग से बात नहीं करूँगा उनके साथ तो मुझे पनिशमेंट मिलेगी। सिर्फ और सिर्फ इसलिए बच्चा क्या करता है, अपने एल्डर से अच्छे से बात करता है, अपने से बड़ों से अच्छे से बात करता है। उसको कोई मॉरल वैल्यूज़ नहीं पता है कि ये मैं छोटा हूँ तो मुझे जी जनाब करके बात करनी है, ये चीज़ उसको नहीं पता है, ठीक है। स्टेज टू में क्या है, individual and exchange. Stage two में क्या होता है, बच्चा यहाँ पर सिर्फ टिट फॉर टैट वाली बात आती है, अगर इसने मेरे साथ ऐसा किया तो मैं इसके साथ वैसा करूँगा, ठीक है, अगर इन्होंने मुझे चॉकलेट नहीं दी तो मैं इनसे बात नहीं करूँगा। तो ये क्या है, टिट फॉर टैट वाली बात है यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर कंडीशनल स्टेज है ये आपकी, रेसिप्रोकल एक्शन करेगा वो जो आपके साथ किया है, आप वो भी अगर आपने उसको मारा है तो वो भी आपको मारेगा उल्टा। तो ये टिट फॉर टैट वाली स्टेज है आपकी, प्री कन्वेंशनल स्टेज। आपकी लेवल वन ये है, लेवल वन में क्या है, दो स्टेजेस है आपकी, obedience and punishment, individual and exchange. मतलब बच्चा आपको वैसे ही एक्सचेंज करेगा चीज़ें, वैसे ही आपको टिट फॉर टैट करेगा आपके साथ इस चीज़ में। नेक्स्ट आपका है सेकंड लेवल, इसमें कन्वेंशनल स्टेज की बात की है इन्होंने, कन्वेंशनल लेवल है, इसमें स्टेज थ्री है ये आपका। स्टेज थ्री में आपका इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स, ठीक है, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स में आएगा। यहाँ पर उसको क्या होगा, इधर उसको गुड बॉय गुड गर्ल वाली इमेज बनानी है। क्या बनानी है, गुड बॉय गुड गर्ल वाली क्लास में, ठीक है। वो स्टडी करेगा, अच्छे से पढ़ेगा कि मुझे क्लास में गुड बॉय बोले मैम या गुड गर्ल बोले, उसको वो वाली इस चीज़ में बनानी है। अब स्टेज फोर में क्या है, मेंटेनिंग द सोशल ऑर्डर। अब उसमें क्या होगा, उसको सोशली जो नॉर्म्स बनाए गए हैं, रूल्स बनाए गए हैं, जैसे आपको रेड लाइट्स को क्रॉस नहीं करना है, आपको क्या करना है, <clears throat> ट्रैफिक रूल्स फॉलो करने हैं, ये सारी चीज़ें वो इस चीज़ में करते हैं, ठीक है, मेंटेनिंग सोशल ऑर्डर में। नेक्स्ट आपका पोस्ट पोस्ट कन्वेंशनल, ये जो स्टेज है ये आपकी एटीन प्लस है। मैं यहाँ पर एज स्टेज लिखना एज लिखना भूल गई तो एटीन प्लस ईयर्स से होती है ये स्टार्ट आपकी, ठीक है। तो इसमें क्या है आपका स्टेज फिफ्थ क्या है आपकी social contract and individual rights. यहाँ पर बच्चा क्या करेगा, चेंज करेगा, बच्चा तो नहीं, यहाँ पर एडोलेसेंट क्या करेगा या उससे अडल्टहुड में जो हो गए वो क्या करेंगे, रूल्स को चेंज करेंगे, क्योंकि वो अपने इंडिविजुअल राइट्स के लिए, ठीक है, किसके लिए, अपने इंडिविजुअल राइट्स के लिए। सपोज कोई है इंसान, वो बोलता है कि मैं अब टैक्स नहीं भरूंगा, ठीक है, जो आपका टैक्स लगता है किसी भी चीज़ पे वो मैं टैक्स नहीं दूंगा, क्योंकि गवर्नमेंट क्या करती है, यूजलेस काम कर रही है, गवर्नमेंट अच्छा काम नहीं कर रही है, तो मैं कोई टैक्स ही नहीं दूंगा। तो फिर क्यों, क्योंकि वो मेरे अकॉर्डिंग काम नहीं कर रही है, मैं भी टैक्स पेयर हूँ तो मेरे अकॉर्डिंग काम करनी चाहिए। तो वो क्या है, अपने इंडिविजुअल राइट्स के लिए लड़ता है, रूल्स चेंज करता है।
ठीक है? कॉपरेशन वो वहाँ पर थोड़ा कम कर देगा अपना, ठीक है? सिक्स्थ है आपका यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल, ठीक है? इसमें क्या होगा, आप ह्यूमैनिटी जो है वो सुपीरियर लॉ बन जाती है। यूनिवर्स क्या है, एथिकल प्रिंसिपल पे। अब इसका एग्जांपल दूँ तो जैसे जो ये आर्मी ऑफिसर्स होते हैं या आर्मी जो भी ज्वाइन करते हैं तो वो क्या करते हैं, अपनी हर चीज़ को, ह्यूमैनिटी को, ठीक है, अपने मदरलैंड को वो सबसे पहले रखते हैं, इन अपने घर वालों से भी पहले रखते हैं। तो वो क्या है आपका ह्यूमैनिटी है, ठीक है, ह्यूमैनिटी टुवर्ड्स ह्यूमैनिटी। उन अगर हम अच्छे से सेफ है अपने घर में तो उन आर्मी मैन की वजह से है जो बॉर्डर पे हमारे लिए काम कर रहे हैं, ठीक है। अब इसमें क्रिटिसिज्म जो थी उसकी थी कि जो ये है आपकी मॉरल डेवलपमेंट थ्योरी है, ये हर जगह एप्लीकेबल नहीं हो सकती, सारे कल्चर्स में एप्लीकेबल नहीं हो सकती। और ये क्या है, एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, बायस्ड एग्जाम्पल्स है ये, ठीक है, बायस्ड एग्जाम्पल्स है ये। ये जो मॉरल डेवलपमेंट की थ्योरी थी आपकी, ये क्यों दी गई थी? ये आपकी इसलिए दी गई थी क्योंकि इसमें क्या था, जो एक पर्सन थे, अब मुझे उस पर्सन का नाम याद नहीं आ रहा, उसने क्या किया था, उसकी बीवी को कैंसर था, उसकी वाइफ को कैंसर था एंड उसके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो उसकी मेडिसिन्स ले सके। वो केमिस्ट के पास जाता है, वो बोलता है कि प्लीज़ आप मुझे ये मेडिसिन्स प्रोवाइड करवा दो। वो बोलता है कि नहीं, इतने पैसों में नहीं होगा, मुझे बहुत ज़्यादा इस ये ज़्यादा मेडिसिन्स महंगी पैसों की हैं। तो फिर वो क्या करता है, वो चोरी करता है। तो उस पूरे इंसिडेंट्स को देख के कोहलबर्ग ने ये थ्योरी बनाई थी। तो इसके क्रिटिसिज्म में यही हुआ था कि आ, एक लेडी थी, उसने इसको क्रिटिसाइज़ किया था। तो उन्होंने ये बोला था कि जो ये थ्योरी बनाई गई है ये सारे मेन को फोकस करते हुए बनाई गई है, ठीक है, मेन को फोकस करते हुए बनाई गई है, इसका वुमेन से कोई लेना देना नहीं है। अब बात करते हैं मोटिवेशन की। मोटिवेशन में क्या है, मोटिवेशन क्या होती है, कोई एनर्जी है, ठीक है, जो आपको अपने काम करने में हेल्प करती है किसी भी चीज़ में। ये किसने बोला था, ये चीज़ आपकी गिलफोर्ड ने बोला था, जिसने आपका थ्री डी मॉडल दिया था इंटेलिजेंस का। मोटिवेशन जो वर्ड है वो क्या है, लैटिन वर्ड से मूवर मूवर से हुआ है डिराइव। इसका मतलब क्या होता है, टू मूव, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। अब आपकी मोटिवेशन इंटरनल भी हो सकती है, एक्सटर्नल भी हो सकती है। अब मैंने बात की थी, जब हमने वो बात की थी, कौन सी बात की थी कि बच्चे के अंदर जो मोटिवेशन होती है वो कभी भी इंटरनल नहीं होती, उसके अंदर से कभी नहीं आती कि यार मुझे अच्छे मार्क्स स्कोर करने हैं। क्यों? क्योंकि उसको वो चीज़ रियलाइज़ नहीं है, उसको सिर्फ मोटिवेशन जो है हम अचीवमेंट बेस्ड देते हैं कि आप ये चीज़ अचीव करोगे तो आपको ये चीज़ मैं दूंगी, ठीक है। तो वो क्या है, एक्सटर्नल मोटिवेशन हम देते हैं। इंटरनल मोटिवेशन में क्या होता है, बच्चा इंटरनली अंदर से, ठीक है, अपने आप से, कोई उसके अंदर बच्चा तो नहीं, हम भी जो इंसान जितने भी ह्यूमंस हैं, हम इंटरनल मोटिवेशन पे बहुत कम लोग चलते हैं। अंदर से आती है मोटिवेशन, कुछ चीज़ करके आपको ठीक है, आपको रिवॉर्ड मिल सकते हैं उस चीज़ को करने से, कोई भी चीज़ है आपको उस चीज़ का रिवॉर्ड मिल सकता है, बट आपको रिवॉर्ड आपका मेन मोटिव नहीं था, आपका मोटिव क्या था, सेटिस्फैक्शन, ठीक है, वो है आपकी इंटरनल मोटिवेशन। प्लेजर बेस्ड होती है आपकी इंटरनल मोटिवेशन। और एक्सटर्नल मोटिवेशन क्या है आपकी, उसका सेंटर ऑफ जो अट्रैक्शन है वो सिर्फ आपका रिवॉर्ड होगा कि अब मुझे ये रिवॉर्ड चाहिए इसलिए मुझे ये काम करना है, मुझे अच्छी पे चाहिए। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपका क्या है कि मेरा पेपर अच्छे से क्लियर होना चाहिए, मेरा पेपर क्लियर हो जाएगा तो मैं अच्छी जॉब करूँगा, ठीक है। तो वो क्या है आपके एक एक्सटर्नल मोटिवेशन है। अगर आप ये बोलो कि हाँ मेरा पेपर भी क्लियर हो जाए फिर, बट मुझे इसमें क्या है, मुझे ये चीज़ करने में मज़ा आता है, तो वो क्या है आपका प्लेजर मोटिवेशन। अब आपकी मोटिवेशन की अप्रोचेस भी हैं, बिहेवियरिस्टिक अप्रोच होती है, मतलब बिहेवियर, बिहेवियर के हिसाब से जो स्किनर ने बात की थी, रिवॉर्ड की, रीइंफोर्समेंट की, वो सब कुछ है इसमें, ठीक है। और अ, आपकी कॉग्निटिव अप्रोच भी होती है। कॉग्निटिव मतलब आपकी इंटरेस्टिक, जो आपकी इंटरनल मोटिवेशन के थ्रू आती है, आपकी थिंकिंग के थ्रू आती है, आपने सोचा है कुछ करने का, मोटिवेट आप अपने आप से हो रहे हो, कोई एक्सटर्नल चीज़ आपको मोटिवेट नहीं कर रही है। और थर्ड अप्रोच जो है आपकी मोटिवेशन की ह्यूमनिस्टिक है आपकी, ठीक है, मतलब आपको ह्यूमन एज ह्यूमन बिहेवियर आप कुछ चीज़ अचीव करना चाहते हो, इसमें आपकी मैस्लो की थ्योरी आएगी, ठीक है। अब बात करते हैं ड्राइव रिडक्शन थ्योरी की। ये किसने, स्ली क्लार्क हल ने दी थी, सी हल भी बोलते हैं हम इसको, बोल देते हैं। तो इन्होंने दी थी, इन्होंने क्या बात की थी, एक मोटिवेशन साइकिल दी थी आपकी, ठीक है। इन्होंने बात की थी कि आपकी किसी चीज़ की नीड होगी, ठीक है। आपकी नीड्स कैसे हो सकती है, आपकी नीड्स जो हैं आपकी सोशल भी हो सकती है एंड आपकी सेकेंडरी नीड्स भी हो सकती है। प्राइमरी नीड्स जो है आपकी, सॉरी सोशल नहीं, प्राइमरी नीड्स, जो आपकी प्राइमरी नीड्स हैं, जैसे आपकी हंगर, थर्स्ट, स्लीप, जो ये सारी चीज़ें हैं, ये आपकी प्राइमरी नीड्स हैं, ठीक है। इसके लिए आप मोटिवेटेड होते हो कई बार। एंड आपके पास सेकेंडरी नीड्स हैं, वो तो है आपकी सोशल नीड्स, एक्वायर नीड्स, ठीक है। बाद में आपको कुछ चीज़ एक्वायर करनी है, पहले आपकी प्राइमरी नीड्स फुलफिल हो जाए, उसके बाद आप कुछ चीज़ अप्लाई करो, वो आपकी है सेकेंडरी नीड्स या एक्वायर्ड नीड्स। तो हम उसके बारे में भी बात करेंगे। पहले जो आपकी जो आपकी प्राइमरी नीड है उसके बारे में बात करते हैं, या नीड्स के बारे में बात करते हैं। आपकी कोई नीड है, ठीक है, इस टाइम आपकी नीड क्या है, आपने अपना HPTET का पेपर क्लियर करना है, ठीक है, ये क्या है आपकी नीड है। इसके बाद क्या होगा, आप उस नीड के लिए क्या कर रहे हो, आप वीडियोस देख रहे हो, नोट्स बना रहे हो, ठीक है, ये क्या है आपकी ड्राइव है, ये ड्राइव है आपकी, कोई आप कैसे इम्प्लीमेंट कर रहे हो उस चीज़ को, पेपर क्लियर करना है उसके लिए आप क्या कर रहे हो, वीडियोस देख रहे हो, आप, आप क्या कर रहे हो, नोट्स बना रहे हो, ठीक है। अराउजल है, एक्साइटमेंट है आपको पेपर कंप्लीट करने की, ठीक है। उसमें के बाद क्या आएगा आपका, आपका आएगा अराउजल।
आप बहुत प्रैक्टिस कर रहे हो चीज़ों को, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होगा, आपका गोल, आपने वो गोल अचीव कर लिया, ठीक है, आपने वो गोल अचीव कर लिया, आपने अपना HPTET का पेपर क्लियर कर दिया। अब उसके बाद क्या होगा, आपने HPTET का पेपर कंप्लीट कर लिया, अचीव कर लिया, उसके बाद आपकी रिडक्शन हो जाएगी, जो आपका अराउजल हुआ था। फिर आप क्या करोगे, अपनी तैयारियाँ कम कर दोगे, आप वीडियोस देखना, नोट्स देखना बंद कर दोगे। क्यों? क्योंकि आपको जो आपने अचीव करना था आपने वो अचीव कर लिया है, ठीक है। सिर्फ ये तो एग्जाम्पल है, सिर्फ HPTET का एग्जाम्पल दे रही हूँ मैं, सिर्फ आपका जो एग्ज़ाम आप दे रहे हो सिर्फ उस चीज़ का एग्जाम्पल दे रही हूँ कि आपको एग्ज़ाम देना है, उसको आपने क्या किया, फिर एग्ज़ाम आपकी नीड है, ठीक है, क्योंकि आपको अपना सेल्फ स्टैंड होना है, वो नीट एग्ज़ाम के थ्रू आप क्या होगा, सेल्फ स्टैंड हो जाओगे अगर आप उसको क्लैरिफाई कर देते हो। फिर क्या होगा, ड्राइव होगा कि आप कैसे उस चीज़ तक पहुंचते हो, ठीक है, आपको एक्साइटमेंट होगी, अराउजल होगा किसी चीज़ का कि आप वर्क करोगे, मोटिवेट होंगे कि नहीं मुझे ये करना है करना है, आप एक्स्ट्रा आवर्स भी वर्क करोगे, वो एक्साइटमेंट है उस चीज़ को करने की। जब आपको वो चीज़ मिल जाएगी, आपका गोल डायरेक्टेड बिहेवियर हो जाएगा कि नहीं मुझे ऐसा करना है वैसा करना है, जब आपको वो गोल डायरेक्टेड बिहेवियर के बाद आपको वो अचीवमेंट मिल जाएगी, ठीक है, वो चीज़ आ, मिल जाएगी, जैसे आपकी नीड है, नीड के बाद क्या है, आपकी गोल डायरेक्टेड बिहेवियर बोल दिया, फिर आपकी अचीवमेंट है, फिर आपकी फिर से ऑब्वियस सी बात है नीड्स कभी ख़त्म नहीं होती, तो नीड के बाद आप कैसे ड्राइव करोगे उस चीज़ को, कैसे आप सिंथेसाइज करोगे उसके टूवर्ड्स, कैसे वर्कआउट करोगे कि आपका वो गोल अचीव हो जाए, वो अराइज अराउजल, ठीक है, अराउजल वो एक्साइटमेंट का जो है चीज़ें यहाँ पर आएगी। फिर उसके बाद अचीव करने के बाद वो अराउजल ख़त्म हो जाता है, वो आपको नहीं यार ऐसे भी हो गया, ठीक है अच्छी बात है यहाँ तक हो गया, फिर आपका क्या होगा, आपकी नीड तो चेंज हो जाएगी, मुझे कुछ और करना है, ठीक है, commission fight out, commission fight करना है, अब उस उसमें अच्छा स्कोर करना है, तो आपका नेक्स्ट क्या हो जाए, नीड्स चेंज हो रही है। बट ये जो साइकिल है आप उस पर वर्कआउट करोगे, वर्कआउट के बाद आपका गोल डायरेक्टेड बिहेवियर हो जाएगा वो, और उसके बाद आप उस चीज़ को अचीव कर लोगे तो वो चीज़ें ख़त्म हो जाएगी, उसकी जो एक्साइटमेंट है वो चीज़ ख़त्म हो जाएगी। नेक्स्ट बात करते हैं हायरार्की ऑफ नीड की, ये किसने, मैस्लो ने दी थी। इसने हायरार्की हमेशा कैसे होती है, नीचे से स्टार्ट होती है। तो फर्स्ट में उन्होंने फिजिकल फिजियोलॉजिकल नीड्स की बात की थी। इसमें क्या होगा आपका, इसमें आपकी फूड, क्लोथिंग, जितनी भी आपकी बेसिक नीड्स है वो आएगी। फिर उसके बाद उन्होंने बात की थी कि आपकी सेफ्टी नीड्स की, ठीक है। उसके बाद क्या बात की थी उन्होंने, सेफ्टी नीड्स की बात की थी। सेफ्टी नीड्स में आएगा आपका जब आपको खाना मिल जाएगा, आपको कम पहनने के लिए कपड़े मिल जाएंगे, फिर उसके बाद आप क्या सोचोगे कि आपको एक सेफ एटमॉस्फेयर मिले, आपको एक अच्छा घर मिले, फिर आप अपने घर के बारे में सोचोगे। सेफ्टी में क्या आएगा आपका, होम आएगा। होम के बाद आप अगर आपका घर बन जाएगा उसके बाद आप क्या सोचोगे, उसके बाद आप सोचोगे कि आपको लव एंड बिलोंगिंगनेस, ठीक है, कि फिर आप सोचोगे मैं शादी कर लेता हूँ, अपनी फैमिली सेटल कर लेता हूँ, तो ये क्या है आपकी लव एंड बिलोंगिंगनेस। फिर उसके बाद क्या होगा आपका, आपको उसके बाद सेल्फ एस्टीम की बात करते हैं। वो सेल्फ एस्टीम मतलब आप सेल्फ रिस्पेक्ट ढूंढोगे अपनी सोसाइटी में कुछ अचीव करने के लिए, ठीक है। एंड उसके बाद क्या है, सबसे ऊपर आएगा सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। यहाँ तक तो बहुत कम लोग ही पहुँचते हैं, फोर्थ और फिफ्थ में ही लोग रह, फोर्थ में ही रह जाते हैं लोग, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन तक लोग पहुँचते ही नहीं हैं, ठीक है। जो आपकी फर्स्ट थ्री नीड्स है आपकी फिजियोलॉजिकल नीड्स है, सेफ्टी नीड्स है एंड लव एंड बिलोंगिंगनेस की जो नीड्स है आपकी, ये क्या है आपकी डेफिशिएंसी नीड्स है ये, ठीक है। ये चीज़ें आपको चाहिए ही चाहिए अपनी लाइफ में। अगर आप कुछ नहीं भी कर रहे हो, अगर आपके पास घर है अच्छे से, ठीक है, आपके पास घर है, आपके पास अपनी फैमिली है, आपके पास फूड एंड ऑल है, तो आप कुछ नहीं भी कर रहे हो तो भी आप सर्वाइव कर लोगे। बट अगर आपके पास खाना नहीं है, आपके पास घर नहीं है, या आपके पास आप आपके पास आपकी फैमिली नहीं है, तो आप आपको सर्वाइव करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा इस सोसाइटी में, ठीक है। ये थी आपकी यहाँ तक बात। नेक्स्ट चीज़ें जो है आपकी, ये है acquired theory of acquired needs. मैंने आपको पहले ही बताया जो एक्वायर्ड नीड्स क्या है आपकी सेकेंडरी नीड्स हैं। ये किसने आपकी डेविड मैकलेलैंड ने दी थी, ठीक है। इन्होंने बात की थी अचीवमेंट की, नीड फॉर अचीवमेंट की, आपको कुछ चीज़ अचीव करने की नीड होती है, ठीक है। या फिर आपकी नेक्स्ट उन्होंने बात की थी नीड फॉर एफिलिएशन, ठीक है, आपको लोगों में आपका नाम हो, इस चीज़ की आपको नीड है। थर्ड है आपकी नीड फॉर पावर, कि मुझे पावर चाहिए। जैसे लोग क्या करते हैं, पॉलिटिशियंस क्या मेनली इसमें क्या करते हैं, पावर के लिए करते हैं, जो भी करते हैं corruption and all, fighting, then जितने भी झूठ बोलना है या कुछ भी करना है, वो किस चीज़ के लिए कर रहे हैं, सिर्फ पावर के लिए कि मेरे हाथ में पावर होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आपकी need for achievement, need for affiliation, need for power, ये क्या है आपकी एक्वायर्ड नीड्स है ये सारी। और ये थ्योरी किसने दी थी आपकी, डेविड मैकलेलैंड ने दी थी। नेक्स्ट बात करते हैं चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन की। चाइल्ड सेंटर्ड जो एजुकेशन है आपकी, ये किसने दी थी, जॉन डीवी ने दी थी। ये आपकी लर्निंग बाय डूइंग पे फोकस करते हैं। एंड इन्होंने लैब स्कूल्स खोले थे कहाँ, शिकागो में। एंड इन्होंने ट्राईपोलर एजुकेशन की बात करते हैं, मतलब teacher curriculum, sorry teacher student and curriculum को ये फोकस्ड करते हैं। आपके पास टू बाईपोलर भी दी थी, ये किसने दी थी आपकी एडम एक इंसान थे उन्होंने दी थी। एंड इन्होंने टीचर और स्टूडेंट को ही फोकस किया था। जो पहले के टाइम में थे आपके, जो पहला आपका जो चलता था एजुकेशन पॉलिसीज़, वो टीचर सेंटर्ड होती थी। अब जो चल रही है वो चाइल्ड सेंटर क्लासेस है आपकी। एन सी एफ पी यही बोलता है कि टीचर सिर्फ एक फैसिलिटेटर की तरह वर्कआउट करना चाहिए, सिर्फ एक उनको सिर्फ एक क्या बोलते हैं, हेल्प प्रोवाइड करनी है बच्चे को नर्चर करने में, ठीक है। पहले आपको जॉन लॉकी थे, उन्होंने ऐसा बोला था कि जो बच्चा होता है वो क्या है, एक ब्लैंक स्लेट है, ठीक है, ब्लैंक स्लेट है और टीचर्स उसमें भरता जाता है चीज़ें, ठीक है, ब्लैंक प्लांट करता जाता है चीज़ें। बट अब क्या बोला जाता है कि बच्चा क्या है, एक प्लांट है, ठीक है, एक प्लांट है, उसको टीचर सिर्फ नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, हेल्प प्रोवाइड करता है ताकि वो अच्छे से ग्रो कर सके, ठीक है, इसके बारे में। एंड इसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके फ्रेडरिक रिच, रिच फोबल जो है उन्होंने क्या दिया था, आपका प्ले वे मेथड दिया था एंड किंडरगार्टन मेथड दिया था। जो आपके फेडरिक फ्रेडरिक रिच फोबल हैं ये क्या थे, ये भी आपके चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन से मोटिवेटेड थे, वो चाहते थे कि ऐसा हो, मतलब उन्होंने कभी इस चीज़ पे क्रिटिसिज्म नहीं की। फिर आपके डब्ल्यू एच किलपैट्रिक जो है इन्होंने प्रोजेक्ट मेथड दिया था आपका, ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं यहाँ से। मारिया मोंटेसरी जो है ये क्या थी आपकी, इन्होंने क्या नर्सरी मेथड दिया था और इन्हें ये कहा था कि जो बच्चे का हाथ है वो क्या है, वो बहुत की फीचर है बच्चे के अंदर, ठीक है, बहुत ज़्यादा वो उससे एक्टिविटीज़ करके वो सीख सकता है, ठीक है, इन्होंने ये बात की थी। अब बात करेंगे सी सी ई की, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं, असेसमेंट से क्वेश्चंस बनते हैं आपके। सी सी ई मतलब आपका कॉन्टिन्यूस कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन। कॉन्टिन्यूस मतलब आपका रेगुलर, जो आपको आजकल स्कूल्स में करिकुलम चल रहा है वो आपके सी सी ई के बेस्ड है कि कॉन्टिन्यूस आपकी इवैल्यूएशन होती रहेगी, ठीक है, थ्रू आउट द ईयर होता रहेगा, ठीक है। आपकी फॉर्मेटिव असेसमेंट्स होती है, समेटिव असेसमेंट्स होती है। इसमें फॉर्मेटिव असेसमेंट्स में आपके एफ एस जो होते हैं, चार बार एफ एस होंगे, दो बार आपके फाइनल एग्जाम्स होंगे, समेटिव एग्जाम्स होंगे। तो ये सारी चीज़ें क्या है, बच्चे को टाइम मतलब परफॉर्म करने का मौका दिया जाता है। कॉम्प्रिहेंसिव मतलब सिर्फ बच्चे को पढ़ाई में नहीं, जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ है आपकी उसमें भी बच्चे को देखना है, असेस करना है। सिर्फ ऐसा नहीं है कि बच्चा पढ़ाई में नहीं अच्छा है तो उसको फेल कर देना या कुछ कर देना, बच्चे के ओवरऑल डेवलपमेंट पे C E C C E focus करता है। अब हम बात करते हैं असेसमेंट की। असेसमेंट क्या है, सिर्फ एक एजुकेशन का या इवेल्युएशन का एक पार्ट है। जो आपके असेसमेंट है वो किसके लिए, असेसमेंट फॉर लर्निंग हो सकती है। फॉर लर्निंग में क्या होता है आपका कि हम बच्चे में जो है कि सुधार की जो कि बच्चा कितना सुधर सकता है, ठीक है। बच्चा अगर कोई मिस्टेक कर रहे हैं तो उसको हम सुधार सकते हैं कि नहीं सुधार सकते हैं, उस चीज़ पे बात करते हैं। लाइक like, कि बच्चा जैसे कि जब ड्यूरिंग द क्लास कोई क्वेश्चंस पूछते हैं, अगर मैं आपसे अभी कोई क्वेश्चन पूछ लूँ वो क्या होगी, असेसमेंट फॉर लर्निंग, कि बच्चे में सुधार की, अगर अभी मैं आपसे कुछ पूछ लूँ और आप उसको गलत आंसर करते हो तो आप उसको ठीक कर सकते हो, ताकि आप जब आपने एग्ज़ाम देना है तो आप ढंग से उस चीज़ को वहाँ पर करेक्ट करके आओगे। तो वो क्या है आपकी असेसमेंट फॉर लर्निंग। अब असेसमेंट ऑफ लर्निंग क्या होती है, इसमें असेसमेंट ऑफ लर्निंग ये होती है कि बच्चा जब लर्निंग कंप्लीट कर लेता है, ठीक है, आप लोगों ने लर्निंग कंप्लीट कर दी, जब आप एग्जाम दे के आओगे तो वो क्या है आपकी असेसमेंट ऑफ लर्निंग, जिसके लिए आपने ये लर्निंग की थी। अब असेसमेंट इन लर्निंग मतलब कि जब अभी मैं आपसे अगर मैं आपको जैसे ये सिर्फ आपका क्या था लेक्चर वीडियो थी, अगर आप किसके साथ मैं आपके साथ क्वेश्चंस भी पुट आउट कर देती और आपको साथ साथ में वो क्वेश्चंस भी सॉल्व करनी होती है तो वो क्या है असेसमेंट इन लर्निंग। ये असेस मैं आपको असेस भी कर रही हूँ कि आपके दिमाग के अंदर कितनी सी चीज़ें जा रही है। फिर आपके है लास्ट असेसमेंट एज लर्निंग, ठीक है। असेसमेंट एज लर्निंग मतलब जब अग-, अगर आप क्या कर रहे हो क्लास में अपने जो आपके पीयर ग्रुप है उसके साथ इन, बात कर रहे हो, बातचीत कर रहे हो कि क्या कितना आपको समझ आया, क्या समझ आया, कोई क्वेश्चंस पुट कर रहे हो, वो क्या है assessment in sorry as learning, ठीक है। तो ये थी आपकी सी सी ई। बाकी अब आपका प्याजे बचता है एंड आपकी मेमोरी बचती है, वो हम कल करेंगे। वरना प्याजे की जिन्होंने जिनका कल एग्ज़ाम है तो वो प्याजे की थ्योरी कहाँ से देख सकते हैं आप, मैंने अपनी वीडियोस में बनाई है, यूट्यूब चैनल पे आप जाइए एंड वहाँ पर आप देख सकते हो, मेरे चैनल पे आपको प्याजे की पूरी थ्योरी मिल जाएगी। अब इतना टाइम नहीं बचा है कि हम प्याजे की थ्योरी डिटेल में की जाए, तो आप वहाँ से देख सकते हो उस चीज़ को। और जिसकी नहीं है NONMEDICAL वालों के लिए, उनको मैं कल वीडियो पोस्ट कर दूँगी आपकी मेमोरी एंड इससे रिलेटेड, वहाँ से क्वेश्चंस आते ही आते हैं तो हम उसको भी कवर कर लेंगे। एंड आपका N C F and all बचता है वो सारा उसमें कवर कर दूँगी मैं। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Um, बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है इस चीज़ के लिए, तो अगर आप इसको लाइक कर देंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा, मैं भी मोटिवेटेड रहूँगी। ऑब्वियसली बात है मोटिवेशन इज़ ज़रूरी है, तो इंटरनल मोटिवेशन तो है, एक्सटर्नल भी मिल जाएगी थोड़ा सा, तो और ज़्यादा अच्छी वीडियोस बन सकती है। सो, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, आपको ये यूज़फुल वीडियोस मिलती रहेगी। Thank you. बोल बोल के थक चुकी हूँ मैं, बोल भी नहीं सकती अब तो। Thank you.